268 हो गया है सरदार बिशारत wants to be in your video हां बिशारत अब आजे वीडियो पे 304 315 326 there are so many people online अच्छा जी जो आप सुन रहे हैं मैं फिर चांद बाते तीन-चार कर देता हूं सबसे पहला आपका concern है ज्यादतार हमारी public का के PIA की flights का अब शुरू हो रही है अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो कोई बंदा respond तो कर रहा ना मुझे पता चले कर सुन रहे हैं कुछ लिख दो क्या आप मुझे सुन रहे हैं मेरी आवाज आ रही है अजब ये PIA की flights जो हैं वो एक हफ़ते से लेके एक महीने तक में रिज्यूम होएंगे इंशाला और PIA के flights के अलावा दूसरी चीज़ ये है कि आप लोग का दूसरा question हो सकता है चाइनिज वैक्सिन के बारे में चाइनिज वैक्सिन के बारे में I am pushing with them for the last two months पिछले दो महीनों में ये हुए है कि उनकी दो टीमें बीजिंग गई है साइनो फार्म और साइनो वैक जो है उसकी manufacturing facilities को देख के आई है उदर से आने के बाद अभी ये जो इसमें GCC में supply हो रही है चाइनिज वैक्सिन वो बहरेन का एक city मानामा वहां से और UAE शार्जा से हो रही है तो अभी ये first week of July में Chinese embassy जो हमारी इदर है इन्होंने coordination की है कि ये इस week में जा रहे है सौदी मानामा और शार्जा में जहां पे वैक्सिन बन रही है उन facilities को देखने जा रहे है WHO भी इसको accept कर सक कर चुक है इनका मामला थोड़ा सा स्लो है लेकिन मेरा रजाती राही है based on my interaction with the साओधी मेरा ख्यालिया है कि हज के फॉरण बाद इन्शालला इन्शालला चाइनीज वैक्सिन भी announce हो जाएगी इदर that is number two number three is हमने इदर जिन लोगों के हमारे पास डेटाज इकटे हुए थे वो अबोट ten thousand cases हमने labor ministry और interior ministry को दी हैं जिन में से एकामास खतम हुए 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 labor ministry ने हमारे साथ कमिट किया है कि वो तकरिमां ढाही जार केसे इन्शालला इस हफते में ज्यादातार हमें हल करके देंगे कफीलों की ज्यातियां जो हैं उसको resolve करके देंगे मेरे पास information है चांद लोगों को रियाद में मुझे पता चला है information has come to me कि जी उनको labor ministry वाले ने कॉल किया है उनके कफील के problems के स्लिस्टे में फिर कफीलों को भी कॉल किया तो something is happening आप लोगों के पास अगर ज्यादा information है ज्यादा लोगों को अगर वो कॉल कर रहे हैं और उनके कफीलों को कॉल करके मामलात resolve कर रहे हैं तो कुछ अच्छी खबरें भी हमारे साथ शेयर कर लिया करो next point is Allah आपका बला करे हाँ जी हमने एक और इदर काम शुरू किया है जितने लोगों के पास reasonable काम नहीं है या वो illegal होने की वज़ा से अपने पूरी technical qualification के मताबिक काम नहीं कर सकरे उसके सिलस्रे में हमारे ये जो community welfare अताशी नवीद अफसल साहब हैं इन्होंने एक एप लांच की थी उस पे रिजिस्टर करें अपने आपको हमारे पास drivers की, carpenters की, ये टाइल वर्क करने वालों की, iron work करने वालों की, boom operators ये जो बड़ी मशीने हैं, plants, operators, इनके, फिर mechanics, इनकी बहुत सरी विकेंसी हमारे पास आ रही हैं, हमारे पास एक company पहले बैज को select करने आ रही हैं, हम इसी जो लोग हमारे पास register हो रहे हैं, उन में से साथ सतर लोग हम उन्हें आफर का रहे हैं, जो सीरियल सीरियल वाइस उन्हें आफर करते जाएंगे, और वो आने वाली companies उसमें से बंदे select करके ले जाएंगे, और वो कह रहे हैंगे, जी हम कामाज वगारा खुड ट्रांसफर का देंगे, उनकी preference ये हैं, कि अगर किसी ने साथियरब में रहते कुछ अरसा हो गया है, और साथी वैक्सिन लगवाई हुई है, साथियरब में रहते हुए, तो वो उनको prefer करेंगे, टेकनिकल qualification के अलावा या टेकनिकल expertise के अलावा, तजर्बे को देखते हुए, वो ये भी देखेंगे, कि किसी नेगर साथी वैक्सिन उनके vaccination center से वैक्सिन लगवा सकते हैं, तो हमारे पास आप register भी हों, और साथी वैक्सिन भी लगवाएं, नेक्स पॉइंट इस, ये जो हमारे पास register हो रहे हैं, इसमें से, लहम्दुलिल्ला, आज भी एक और company आई थी, मेरा ख्याल ये था, कि वो बीस, पच्चिस, तीस ल हमारे थू जाएंगे इन companies में, number one, उनको कोई payment हमें नहीं करनी पड़ेगी, embassy को नहीं करनी पड़ेगी, कोई embassy में से कोई बंदा पैसे मांगे, तो आपने मुझे बताना है कि पैसे मांग रहे, number two, हमारे बीच में होने की वज़ा से, वो जो legal agreement आपके साथ sign करेंगे, हम उ legal agreement की एक copy embassy में रिटेन करेंगे, और वो एक फर्दर एक चेक होएगी, कोई आपके साथ किया वा legal agreement उसको violate ना करें, वो हमारी कोशिश यह है कि individual कफील्स को ना हम दें, हम बड़ी कंपनियों को अपनी मेहन पार सारी के सारी दें, तो यह हम चंद कोशिशें कर रहे हैं, इस आपके सुझेशन के सुनने के लिए, यानि पढ़ने के लिए, मैं भी खामोश हो रहा है। around the school के सिल से मैं बता रहे कहा है, मैं सुझी ठायट्स Mrs. सूझी पलाइट्स चारे हैं, मैं सुझी थ्लाइट्स चारे हैं मैं सुझी थ्लाइट्स चारे हैं यानि भी खाम प्लाइट्स हो मैं शिएnelle हैं यां थानि तर नहीं पाद ओंने तर चारे है Not OneOhih 1.1 के यह किले होगे लोग जो देख रहे हैं यह सर अच्छा जी एक और चीज मैं देख रहा हूं यहां पर जो कमेंट सारे हैं वो स्कूल्स के बारे में भी लोगों का आ रहे हैं स्कूल्स में दो तीन इशूस हैं वो आप सारे सुन लें हमारे स्कूल्स ने बड़े मुश्कल हाला में हमारी कम्यूनिटी के बच्चों को बहुत अच्छी सर्विसिज प्रॉइड की हैं तालीम के मियार के सिलसले में मैंने समझता को कोई बड़ा प्राब्लम है बच्चों के रिजल्ट्स भी अच्छे हैं जो इशूज हैं स्कूल्स के वो प्राब्लम्स हैं दो एक तो यह है कि जब से यह कुरोना कोविट की वज़ा से जिद्धी तोड़ी स्लो ही है स्कूल बंद हैं और फीसें जा रही हैं तो हमारी कम्यूनिटी में बहुत सरी लोगों को यह कंसर्न है कि बच्चे तो घर में बैठे हैं फीसें किस चीज की दें दूसरा यह हैं कि फीसें ज्याद हैं बलके ऐसे करें कि मैंने अभी 32 केसें पिछले हुदे में साइन की है जो कर रहे हैं कि कोवड करोना की वज़ा से हमारी इंकम कम हो गए तो हम केस टू केस बेसिस पर उन्हें कंसिडर करके रिकमेंड को प्रिंसिपल यहां समसी ने डिसाइड कर रहे ही वो सारे अंबैसी में बजवा रहे हैं हमें इसमें अगर गौर्बिट लेवल पर किसी से पूछ क्टिस्ट के जी अपने केस बनाके लिख के अपना प्रूफ साथ लगागे कंसर्ण स्कूल में डिपाजिट कराएं उर जो मेरे पस केसे जाने इनको मैं देख लूँ गा जो जो सीजी ज़दा के पास जाने है वो देख लेंगे और हम तकरीबन जिनके प्रूफ साथ लाक क आ रहे हैं उन सब को कुछ न कुछ रिलीफ दे रहे हैं और इन्शालला इस मसले को आइसता इसता हल करेंगे जिन बच्चों के रिजल्ट्स बगारा रुके हुए थे फीसां की ना पे करने के वज़े से वो जब ये एप्लिकेशन आ रही हैं तो उसके साथ हम वो केस भी हल कर जा रहे हैं इन्शालला बचों के रिजल्ट्स बगारा भी जो हैं वो उने दे देंगे उस डेट तक जिस डेट तक की फीसें पे होई हैं बात वाले जो हैं वो फीसों के मामलात रिजाल करके बाकी इन्शालला रिजल्ट्स भी दे देंगे उसके इलावा मैंने स्कूल के भी यह का है कि जी जो स्कूलों की SMC's हैं वो SMC's सौधी गौर्बंट की जो एजूकेशन डिपार्टमेंट है उसकी इंस्ट्रक्शन के साथ निकले हैं तो हमें सौधी लाग की रिस्पेक्ट करनी है साथ मैंने SMC's को भी यह हदायत की है कि आप जो एक सौधी एजूकेशन ड लाइन गयंटी उंगॉड लाइन विट सौधी अजूकेशन डिपार्टमेंट जो इंस्ट्रक्शन है अंस पर और सौधी एजुकेशन डिपार्टमेंट से हमारी गयड़नान जो है किये कि स्कूल टाइमिंग्स के अंदर SMC नहीं उदर बैठेगी नमबर टू वो अप टू सिक्स यानि कम अज कम छे वो कर सकती हैं अपने सेशन्स कर सकते हैं नमबर त्री वो स्कूल के जो प्रिंसिपल है वो SMC में एक सेक्टरीर के तोर पे शामिल होएंगे और वो नॉन व पूर जो SMC के हैड हैं वो स्कूल के प्रिंसिपल के जरीए तमाम पॉलिसीज को को डिसेमिनेट कराएंगे पॉलिसीज को डिसेमिनेट कराएंगे उन पॉलिसीज के ओपर डे टू डे जो रूटीन ओर और इंस्ट्रक्शन्स हैं वो स्कूल के प्रिंसिपल बनाएंगे ने SMC के पूरे वहाब के ऊपर SMC के चेयर इंटरेक्ट करेगा, तमाम जो मेंबर्स SMC के उन्हें इन S.O.P.s में किलिर डियून को बताया गया है, कि वो स्कूल के डे-टू-डे मामलात में स्कूल के टीचर्स के साथ, स्कूल के स्टाफ के साथ डिरेक्ट इंटरेक्ट नहीं करेंगे ये सम्सी के बारे में ये जो सोपी है वो भी मैं इन्वाइट करूंगा इसें आपके त्रू जाए सम्सी के तमाम लोग उसको पढ़ें समझें और ये वाली चूंके सोपी दूसरे जो नेशन्स हैं उनके स्कूलों में इन लेटर एंड स्पिर्ट इंप्लिमेंट हो रही हैं तो स्कूल की सम्सी और स्कूल की प्रिंसिपल्स और एड्मिस्टेशन आपस पे इंतखाई अच्छे तरीके से इंटरेक्ट का रहे हैं अगर हम भी उन साओधी कोवर्मिन्ट की इंस्ट्रक्शन और उसके नतीजे में बनने वाली अमबैसी की जो एसोपी जैं उसके साथ पूरा समझ के उसको पॉजिटिव तरीके से समझ के चलेंगे तो इन्शालला हमारे भी बाहमी तालकाद जो हैं समसी के और स्कूल के वो पाकिस्तान की रेपूटिशन बेतर करने के लिए तोड़ा थोड़ा सब को अपनी अपनी जगा छोड़नी पड़ेगी और खुश दिली के साथ दूसरों को अकॉमेंडेट करना पड़ेगा इसके अलावा जी कोई और क्या पॉइंट स्कूलों के अलावा यह बड़ा अच्छा पॉइंट है कि यह बहुत अच्छा पॉइंट है एक दोस्त की तरफ से आ रहा है कि आप स्कूलों के फीज काम करें जब स्कूलों के बच्चे तो नहीं आ रहे हैं तो स्कूलों के क्लास्रूम बंद हैं स्कूलों में बिजली काम इस्तेमाल हो रही है स्कूलों की मेंटनेस पर कम खर्चा रहा है यह बहुत अच्छा पॉइंट है जी यह नोट करें कि यह पिछले आप ऐसे करें कि मुझे एक बेंच पार्ट टाइम ले लें जून 2019 पकड़ लें जून 2019 से पीछे 24 महीने के स्कूल के जो खर्चें आना वो दो स्कूल पकड़ ल कि जून से पीछे जून 2019 से पीछे 24 महीनों के खर्चे मुझे मुझे मन्थवाइज चाहिए हैं स्कूल के टोटल खर्चें कितने हो रहे हैं और जून 2019 तो नहीं बलके कोवेड और कुरोना की सुरते अल 2020 में नहीं ज्यादा खराब हुई हाँ जनवरी 2020 से करें जनवरी 2020 को कि जून 2021 तक 18 महीनों के स्कूलों के खर्चे जो एक्चुल हुए हैं वो लेके ना प्रिंसिपल्स को और कॉंटेंट्स को इधर बला ले और अगली बूद जुमिरात को बला ले हम ये दो सालों के देखें नहीं जब बच्चे पूरे स्कूलों में तो उसकूलों के खर्च स्कूलों के खर्चे काम हुएं तो फ्यसे काम करें तो इन्शाला इन्शाला कुछ नो कुछ का कर के देते हैं और कि किया थो किया किनोने थे हमें इस मशीव में जड़ा लिए रात गुदर आपने यह समस के लाओ लेकिए अगे चौलो ठीक कार्रेंस के उपर काम क्या क्या वो जाकर वापस आ सकते हैं यह जो जो आपने लिखा है ना कि जी जिन्हों ने इदर से करवाई हुई है वैक्सीन वो अगर जाएं तो वापस आ सकते हैं वापस आने का थोड़ा प्रॉब्लम है लेकिन यह हमने मैंने जो आपको बताया कि हमने यह टेक अप किया है इनकी फॉरण अफेर्स के साथ कि जिनके पास प्रॉपर एकामा है और उन्होंने सौदी वैक्सिन भी ले लिए है वो पाकिस्टान जाएं तो वापस है कि अच्छा के ज्यादा पॉइंट आ है कि इनकमिंग काल आगे जी राना बशारत रिज कालेंगे क्यों हो डिकलाइन को करना ने वह में अच्छा यह आपके फून की अच्छा यह आपके फून की अच्छा अच्छा यह जो जो यह फार में ठीक रही है यह यह जो जो यह फार में ठीक रही है आम इसके कि यह यह न हो सकता कि स्क्रीन कोपर यह जितने लोग जाएं की है वे सारी स्क्रीन पर नजरा रहे हैं तो उन्दों में खरेंगें थादी हम जी next session जो आजू में करेंगे इंशाला जूम में maximum लोग जो हैं online होएंगे उनके visible होएंगे और एक दूसरे माइक आपको देंगे और आप उधर से बोल के क्वेस्टिन कर सके नेक्स सैशन जो है जूम पे करें जी और आज पहली जुलाइब पंदराइक जुलाइब तक करें, पंदराइक जुलाइब तक जूम पे करेंगे, अच्छाओी मेरे तब से खुदा आफ़स जी, थैंक यू वेरे मुझ पर यूर इंपूट थैंक यू गुदाफ।